आज हम डिसकस करेंगे नंबर थूरी उसका लेक्टर हमारे पास 12 है हमारे चैनल का नाम आजसाफ महमूद AP Mathematics है यहां पे FSE, BS, BSE, MSE Mathematics को डिसकस किया जाता है हमारे आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और आगे शेयर करें आज हमारे पास सब्सक्राइब क मौड M, इफ, देखें मैंने आपको उसने भी बताया था जाब आप लिखते हैं A, Congrens to B, A, Congrens to B, M, तो मैंने बोला था कि यहां पे डिवाइडन होता है, डिवाइडन, Congrens to, Remender, और मौड M, for example, हम 23 को डिवाइड करते हैं 5 पे, तो इसको हम ऐसे लिखते हैं, 5 divided by 23, अगर आप 23 को डिवाइड करें 5 पे, कोशन क्याएगा 4, और Remender क्याएगा 3, तो दिखें, जो आपके पास 5 डिवाइडन बैसे जिसको आप डिवाइजर बोलते हैं, डिवाइजर, और यह आपके पास क्या है, कोशन, और यह आपके पास क्या है, रिमेंडर, और यह आपके पास क्या है, डिवाइडन तो आप क्या लिखते हैं, आपके पास फार्मूला क्या, कांगरेंस रिलेशन का, A, कांगरेंस तो B, मौड M, तो देखें, कांगरेंस आपके पास, आपके पास डिवाइडन क्या है, 23, कांगरेंस तो, आपके पास अर्मेंडर कितना है, 3 आके पास mod जिसको आप बोलते हैं diviser mod कितना है 5 तो मैं आपको definition बता दूँ अगर आप dividen में से quotient को sorry dividen में से reminder को minus कर दें तो इसका मतलब 5 divided हमेशा करेगा 23 minus 3 तो आप check कर सकते हैं 5 23 minus 3 क्या गर 20 तो देखें 5 20 को क्या करता है मुकमल divide करता है तो मैंने क्या लिखा a congruous to b mod m तो इसका मतलब बड़ा क्या है कि ये आओ के पास क्या है divided और ये आओ के पास reminder और ये आओ के पास क्या कहलाता है diviser तो देखें जब आप dividen में से dividen में से reminder को minus करेंगे a minus b वो हमेशा divide होगा mod पे तो ये ही मैं लिखा था 20 देखें dividen हमारे पास क्या है 23 Congress to reminder हमारे पास क्या है 3 mod हमारे पास क्या है 5 जब देखें आप dividen में से reminder को minus करेंगे तो क्या गया 5 20 तो देखें 5 हमेशा 25 को क्या करता है divide यहाँ पे आओ के पास है कि m divide a तो कहता है कि minus m also divide a देखें जब आप कहते हैं कि m divide करता यह को इसका मतलब है कि a को m divide कर रहा है तो कोई ना कोई कोई कोशन आएगा उसको मैंने क्या बोल दिया t तो देखें बड़ा फार्मूला क्या होता है आपके पास dividen जाब मुकमल तक्सीम करता है divided into quotient quotient into diviser मैंने आपको बार लिखके दिया क्योंकि जाब कोई चीज पूरा पूरा तक्सीम करती जैसे 20 को तक्सीम करें 5 पे तो क्या आगया 4 तो remainder क्या गया 0 तो इसका मतलब हमारे पास divided divided is equal to quotient quotient into diviser तो बड़ा चेका लें डिवाइड आपके पास क्या है 20 quotient आपके पास क्या है 4 diviser आपके पास क्या है आप 5 तो देखें 20 is equal to 20 तो बड़ा क्या लिखेंगे आप डिवाइड क्या है डिवाइड ए कोशंट टी डिवाइजर एम तो ऐसे भी आप लिखेंगे बड़ा is equal to mt तो इसका मतलब कि यहां पर remainder 0 था वो किस थोरों को सड़ सड़ करता है आपने पड़ा था फस्तियर म तो next हमारे पास है basic properties थोरों नूमबर वन लैट A, B, C and D integer then part नूमबर 1 A congles to A mod M देखें हमारे पास असा प्रूफ है आपने क्या लिखा था A congles to A mod M आपने ऐसे लिखा था A congles to B mod M तो आपने क्या था divident में से remainder को minus कर दिया था A minus B इसको divide करेगा M जैसे मैंने लिखा था 23 congruous to 3 mod 5 बेटा तो ये dividend है dividend में से remainder को minus करें 23 minus 3 तो देखें इसको हमेशा divide करेगा mod क्या ये आ गया 5 divided by 20 तो अब आप लिखें आपके पास क्या है A dividing by A A congruous to A मौड M तो देखें बिएड़ा M divided A में से A minus करें A minus A To M divide 0 तो आखो पताए पशलो को हार number Divided करताए जिरो को हार number Divided तो इसको हम क्या लिखते हैं M divided A minus A तो इसको क्या लिखा जाता है ए कामगोनस टू ए मौड एम एक नेक्स विछा देखो देखें ना ये वड़ा reminder है sorry divided है dividing की जब पर चला जागा को फार्मूला आप यहार खा करें न डिवाइडन्ड डिवाइडन्ड कांगूरेंस टू reminder हाँ जी mod m जब आप ऐसे लिखेंगे mod mod यहां ऐसे लिख लें m dividing by divided divided minus reminder देखें बड़ा m a minus a पहला क्या शोग करता है divided को दूसरा बड़ा शोग करता है reminder को तो जब दुवारा बड़ा उसी फार्म में लिखेंगे तो divided के आगया a reminder के आगया a mod आपके पास क्या है m तो देखें बड़ा a converse a mod m next हमारे पास है इसको देखें a converse to b mod m तो बड़ा इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ लिखें इसको divider में से reminder को minus करें तो m divide a minus b दूसरा बड़ा हमारे पास कहा है अब इसको आपने अभी पढ़ा था कि m divide a और minus m also divide a यह ऐसे लिख सकते हैं m divide a m also divide minus a अब यहाँ आपको property बताई थी तो m also divide यहाँ से minus common का लें b minus a तो आपको पता है यह किसको show करता है डिवाइडन को और बाद बड़ा reminder को बड़ा देखें पहले डिवाइडन आदा बाद में reminder तो हम क्या लिखेंगे डिवाइडन हमारे पास क्या है b congurus dividend फिर reminder reminder हमारे पास क्या है मोड predome in offline'd मृप सी है को सब्सक्राइब श्राइब ऑघ जया है मोड टो नस देंर हमारे पात सूर्म है के यह सुब्याय भी मौड एम और दूसरा है दूसरा है वी कांग्रिश्ट सी मौड एम हमने थापत कारना है देखें A Congress To B है, B Congress To C है तो साथ ने थाब करते हैं कि A also Congress To C Mod M देखें इंपोंटन है ये भी अब आप देखें जब आप लिखते हैं कि A Congress To B Mod M इसका क्या मतलब है कि M Divide क्या करते हैं ? डिवाइड में सर्मेंडर को को माइनस करते हैं A-B जाद पीटा आप A-B को M पे डिवाइड करेंगे तो इसका कोई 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 उसको क्या बोल दिया के वन तो फारमूला क्या था आपके पास divided is equal to quotient into divisor तो divided क्या है A minus B quotient into divisor क्या गया K1M इसी तरह दूसरी मारे पास equation है कि B congruous to C mod M तो इसको कह लिख सकते है M divide क्या करते है divided में से remainder को minus B minus C तो देखें जब B minus C को आप M पे divided करेंगे कोई कोई quotient आगा मैं सो क्या बोल दिया K2 कैसे लिखते है divided क्या B minus C quotient into divisor K2M तो देखें मैंने formula लिख ओ divided into quotient into divided is equal to quotient into divisor तो देखें मैंने लिख दिया B minus C K2M क्या करेंगे adding equation 1 and 2 1 or 2 adding adding equation 1 and 2 करें बड़ा दोनों को add A जब add करेंगे minus B plus B cancer A minus C is equal to करें minus K1M minus K2M M common ले ले A minus C M common आगया क्या आगया K minus K2 इसको दो डिवाइड कर दे A minus C divide M क्या आगया K1 minus K2 इसको मैं लिख साथा हूं M divide A minus C तो इसका मतलब है कि पहला क्या आपके पास बड़ा होता है divided minus क्या होता है remainder divided क्या है A Congress formula क्या था divided Congress to remainder remainder क्या है C mod क्या है M जब इस बात को आपने समय कोशिक करनी है मैंने लिखा था A minus C M into K1 minus K2 इसको दो डवाइड कर दे A minus C over M K1 minus K2 देखें बड़ा जब आप 24 को 6 पर डवाइड करता है असर क्याता है 4 यह किसका काम कर रहा है 4 का और यह किसका काम कर रहा है 24 का M किसका काम कर रहा है 6 का बड़ा इसको समय लेकि यह असानी पैदा किया करें आप लोग में तो देखें मैं आपको बार हा लिख रहा हूँ आपको जब आप M लिखते हैं तो पहला कहला अफ़ादा पहला नमबर क्या होता है divided minus क्या होता है remainder जब आप इसको congress relation में लिखते हैं बड़ा तो पहले divided लिखा जाता है divided and congress to remainder बड़ा और फिर mod तो देखें अगर मैं लिखना चाहूँ जैसे हमने लिखा था M M A minus C तो बड़ा ये क्या है mod mod हमारे पास क्या आगया M और divided क्या है पहला क्या होता है divided ये देख लें compare divided और फिर बाद में remainder divided क्या है A द्रम्यान में क्या है congress remainder क्या है C तो देखें हमने यही साब़त करना था next हमारे पास है A Congress to B mod M and C Congress to D mod M हम असाब़त करेंगे कि A plus C जैनि left side को left side पर right कर लें और right side को right में add कर लें तो फिर भी उसका mod क्या होगा M तो देखें कि simple सी बात है आप लिखते है A Congress to B mod M तो पर इसका क्या मतलब इसको माइनस करें M dividing A minus B फिर आप लिखते है C Congress to D mod M पर इसका क्या मतलब है कि M divide C minus D देखें जब आप A minus B को M पर divide करेंगे क्याँ कुछ आएगा चलिए मैं के वाण कहते हूँ इसका मतलब A minus B is equal to K 1 M यह वाला फार्मूला divided is equal to devotion into divisor बिटा जब आप दूसरे नमर को divide करेंगे C minus D ku ड़एड करेंगे M पर तो क्या आएगा के टू divided is equal to का फार्मूला कोशन into dviser सी पुलास डी तो m common आ गया क्या क्या गया के वान प्लास के तुन इसको तो डिवाइड कर दें A पलास C माइनस C पलास D ओवर M is equal to K1 पलास K2 इसको कैसे लिए सकते हैं M डिवाइड A पलास C माइनस C पलास D तो बिड़ा आपको पता है कि यह आपका क्या है मौड है मौड M और यह पहला क्या होता क्या है सौरी डिवाइड बिड़ा पहला डिवाइडन A C कांगनस तू तो बाद वाला क्या जो माइनस होता वो क्या होता है रिमेंडर C पलास D बिड़ा आप लिखते हैं M डिवाइड A माइनस B बिड़ा पहले वाला डिवाइडन डिवाइडन दूसरे वाला क्या होता है रिमेंडर मैं बार बार लिखके दे रहा हूँ आपको और ये क्या होता है बेटा मौड जब आप ऐसे लिखते हैं तो मौड को आप इधर लिखते हैं मौड और इधर लिखते हैं आप डिवाइडन को divided congruence to remainder यह आप relation इसकी याद कर लें च्छे दरीके से तो देखें मैंने लिखा और यह आप दवारा इसको लिखें उसी फार में तो देखें a plus c b c plus d mod m यही मैंने थापत करना था next हमारे पास है कि a congruence to b mod m then a c is equal to b c mod m तो क्या मतलब a congruence to b mod m यह हमने थापत करना है तो देखें इसका मतलब m divide a minus b divider में से मैंने remainder को minus कर दिया m को divide करेंगे a minus b पे कोई ना कोई quotient आएगा क्या आगया k तो divided is equal to quotient into k m दोनों तरफ c से multiply कर दें a c minus b c is equal to k c m तो m को देखेंग कर दें a c minus b c over m इदर क्या आगया k c तो इसको मैं लिख साथा हूँ m divide a c minus b c ज़रा इसको फिर समझे लें bida a c minus b c over m is equal to k c आप लिखते हो 24 over 6 answer कहता है 4 यह काम का रहा है 4 का यह काम का रहा है m का और bida यह काम का रहा है c का तो आप इसको इस तनाजर में देखा करें आप तो आप आप देखें तो जो आपके पास पहला क्या है divided a c congress to बाद में कहा था remainder remainder क्या है b c mod आपके पास बड़ा क्या है m तो मैंने बताया था के बड़ा जाप देखो जो माइन जो ए है वो divided है congress जो माइनस हो रहा है वो remainder है और यह क्या है mod है तो देखें यही हमने बड़ा साब़ करना था तो next हमारे पास पार्ट 6 है if a congress to b mod m then a की पावर के congress to b की पावर के mod m तो हमने साब़ करना है कि a की पावर के plus b की पावर के उसको भी डिवाइड क्या करता है mod m तो देखें a congress to b mod m का क्या मतलब है कि m divide a minus b जब आप a minus b को divide करेंगे m पे कोई ना कोई कोई कोशन आएगा मैंने बोल दिया k1 तो क्या फावर मतलब है divided is equal to कोशन इन्टू diviser k1m तो सबसे important बात देखें जब आप factor करते है बिड़ा a की पावर k minus b की पावर k के factor आपने देखने a minus b आएगा इसकी आप पावर को एक कम करके लिखेंगे क्या लिखेंगे a की पावर k minus 1 तो b को शुरू करेंगे 0 से इसकी पावर को एक कम करते हैंगे k minus 2 और b की पावर को एक पावर को बढ़ते जाएंगे a की पावर को एक एक कम करते हैं और b की पावर को बढ़ते जाएंगे plus up to son देखें a की पावर k है तो a की पावर 0 बनेगा और B की पावर 0 तो K-1 तो इसका हम लिख सकते हैं A की पावर K माइनस B की पावर K is equal to A-B A की पावर K-1 B की पावर K-2 क्योंके B की पावर answer 1 A की पावर 0 again answer 1 तो आज़ेगा B और A की पावर K-3 B2 पर लास अप्टू सौन B की पावर K-1 यह मैंने इसके फैक्टर आपको बता दिये मैंने इसके फैक्टर कैसे बनते हैं अब आप देखें A-B की जगापे A-B की जगापे भी यह वैल्यू पूट कर दें क्या गया A की पावर K A की पावर K- B की पावर K is equal to A की पावर K-1 B A की पावर K-2 अप टू सौन B की पावर K-1 इस A-B के पर मैंने क्या पूट कर दिया K1 M और M को आप इज़र डिवाइड कर दें क्या गया A की पावर K- B की पावर K- अबर M अबर की पावर K-1 B A की पावर K-2 प्लस अप टू सौन B की पावर K-1 इसको मैं लिख साथा हूँ M डिवाइड A के माइनस B K अगर मैं इसको लिखना है जो मौड की फाम है तो मौड क्या है M है देखें मौड क्या है M और पहले को क्या बोलते हैं डिवाइडन A के कांगरस बाद में क्या होता है रिमेंडर क्या लिखते हैं B के जो कि मैंने सावब कार दिया A के कांगरस को B मौड M और जो सबसे इंपॉर्टन बात है जो आप समय कोशिक करें इसको देखें आप ये वाला आप लिखते हैं 24 डिवाइडन बाद 6 आंसर क्याता है 4 बिड़ा ये A की पावर के मैंज़ B के पावर 24 है और M क्या है 6 है और 4 आपके पास ये सारा है तो ये हमारे पास important थूरम थे नमबर थूरी के इसको आप अच्छे तरीके से प्रिपेर करें